टूफ हीलर्स में डिस्क ब्रेक आते ही लोगों को उस ब्रेक में इतनी दिल्चस्पी हुई कि वो डिस्क ब्रेक को जोर जोर से दबा कर पिछला चक्का उठा कर उसकी ब्रेकिंग कैपेसिटी को चेक करने लगे ब्रेक में दम कितना है और कैसे काम करता है तो चलिए जानेंगे कि आखिर डिस्क ब्रेक काम कैसे करता है देखिए किसी भी वहीकल को रोकने के लिए डिस्क ब्रेक ड्रम ब्रेक के मुकाबला ज्यादा अच्छा काम करता है जब हम ब्रेक लगाते हैं तो अंदर लगा पिस्टन भी घूमता है इस piston के अंदर तेल भरा होता है और brake दबाते ही ये तेल प्रेशराइज होता है या एक केबल द्वारा brake pad के बड़े piston से जुड़ा रहता है दोनों जगए पर छोटा बड़ा piston होने की वज़े से हमारे द्वारा लगाया गया force, brake pad पर कई गुना बढ़ जाता है इस तरह हमारे द्वारा लगाया गया force, brake pad को आगे धके लेगा और brake pad प्लेट को घूमने से रोकेगा और डिस्क ब्रेक की प्लेट सीधे टायर से जुड़ी होती है ज्यादा तेज ब्रेक लगाने के लिए नीचे दो पिस्टोन का प्रयोग किया जाता है वैसे आपको डिस्क ब्रेक कैसा लगा था जब ये पहली बार आया था